कौन सा demand zone कितना मजबूत है कैसे पता करें, चलिए जानते हैं। यहां प्राइस ऊपर से नीचे demand zone के पास आकर होल्ड कर रहा है, मतलब demand zone होने के बावजूद बायर्स इनिशिएट बाइंग नहीं कर रहे हैं, उनका इंटरेस्ट कम हो रहा है। इसका मतलब ये demand zone कमजोर है, यहां पे ट्रेड एंट्री नहीं करनी चाहिए। नेक्स्ट, यहां प्राइस इस demand zone में आते ही बायर्स ने एंट्री करना स्टार्ट कर दिया, मगर प्राइस थोड़ा रुक रुक के जा रहा है। इसका मतलब यहां बायर्स का एंट्री तो हो रहा है, मगर बायर्स उतना स्ट्रांग नहीं है। सबसे आखिर इस सिचुएशन में प्राइस demand zone के पास आते ही बायर्स ने अपनी पूरी ताकत के साथ एंट्री करना स्टार्ट कर दिया और प्राइस को ड्रैग करके तेजी से ऊपर की तरफ लेके गए। ये demand zone सबसे स्ट्रांग होता है। ऐसे में प्राइस फिर से demand zone में आने के बाद आप ट्रेड सेटअप को देखकर लॉन्ग ट्रेड में एंट्री कर सकते हैं। स्टॉक मार्केट के ऐसे ही और इंटरेस्टिंग लर्निंग कंटेंट्स के लिए।